हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है find the cube root of each of the following numbers by prime factorization method. भाई हमें क्या निकालना है? cube root निकालना है। किस मेथड से निकालना? प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से निकालना। भाई 512 का हमें cube root निकालना, तो सबसे पहले प्राइम फैक्टर करेंगे 512 का। अब देखो भाई वंस प्लेस में यहाँ टू है, it mean ये टू से कंप्लीट डिवाइड होगा, तो टू से देना शुरू करते, टू टू जा फोर, भाई फाइव था वन यहाँ गए इलेवन हो गया, टू फाइव जा टेन, भाई इलेवन था वन यहाँ गया ट्वेल्व हो गया, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अगेन वंस प्लेस में सिक्स है तो टू से जाएगा अगेन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, फाइव था वन यहाँ गया सिक्सटीन हो गया, टू एट जा सिक्सटीन, भाई अगेन टू सिक्स जा ट्वेल्व और ये टू फोर जा एट, अगेन टू से टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, अगेन भाई टू से टू वन जा टू, वन यहाँ जा रहा है, टू सिक्स जा ट्वेल्व, अगेन टू से टू एट जा सिक्सटीन, अगेन टू से टू फोर जा एट, टू से टू वन जा टू और टू टू जा फोर और टू वन जा टू। अब देखो कितनी बार, one two three four five six seven eight nine, तो two multiply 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 two, one two three four five six seven eight nine. अब cube root में हमेशा थ्री के पेयर बनते हैं, एक पेयर तो ये बन रहा है थ्री का, दूसरा ओह थ्री थ्री के ग्रुप होते हैं, टू का एक ग्रुप ये बन रहा, दूसरा ग्रुप ये बन रहा और तीसरा ये बन रहा। हमारे कितने ग्रुप बन रहे? तीन ग्रुप बन रहे टू टू के। तो एक ग्रुप से एक टू ले लो, दूसरे से टू ले लो, तीसरे से भी टू ले लो। तो अब मल्टीप्लाई कर दो तो 512 का cube root क्या होगा? टू टू जा फोर, फोर टू जा एट होगा भाई, क्या होगा? एट होगा। ओके, 512 का। अब हमें इसका निकालना है, तो देखो भाई one zero six four eight, भाई टू है वंस में तो टू से जाएगा, टू फाइव जा टेन, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट। अब टू है वंस में तो टू से जाएगा, टू टू जा फोर, ये फाइव था, वन यहाँ गया, थर्टीन हो गया, टू सिक्स जा ट्वेल्व, थर्टीन में से वन यहाँ गया, ट्वेल्व हो गया ये, और टू टू जा फोर, अगेन टू से जाएगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, ये इलेवन से जाता भाई, आप करके देखना, इलेवन से अगर आप करोगे वन थ्री थ्री वन, तो इलेवन वन जा कितना होता है इलेवन, थ्री में से वन गया टू, और ये यहाँ इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, थ्री में से टू गए वन और ये वन, इलेवन वन जा इलेवन, तो इलेवन से करोगे तो वन ट्वेंटी वन आएगा भाई, इसको इलेवन से करोगे तो इलेवन आएगा, इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन और इलेवन वन जा इलेवन। अब देखो two into two into two, eleven into eleven into eleven, देखो एक ग्रुप तो ये बन रहा टू का, एक इलेवन का, तो क्या हो भाई, इस ग्रुप से एक ले लो, इससे एक ले लो, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, तो हम कह सकते हैं कि one zero six four eight किसका cube root है, ट्वेंटी टू का। ओके, भाई ऐसे हमारा है two seven zero zero zero, two seven zero zero zero. सबसे पहले टू से दो भाई, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन और जीरो जीरो। फिर टू से टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन और जीरो। अगेन टू से टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, वन यहाँ जा रहा फिफ्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन और वन यहाँ जा रहा टेन हो रहा, टू फाइव जा टेन। अब ये क्या आया, थ्री से जाएगा, देखो थ्री थ्री सिक्स और seven thirteen, thirteen five eighteen. भाई इन डिजिट का सम करो, इनका सम आ रहा एटीन। थ्री की डिजिबिलिटी है, उन डिजिट का हम क्या करते हैं, सम करते हैं। इनका सम हमारा एटीन आ रहा, एटीन थ्री के टेबल में आता है, बिल्कुल आता है, तो ये पूरा नंबर थ्री से डिविजल हो जाएगा। अगर इन नंबर का सम एटीन आ रहा, एटीन थ्री के टेबल में आता है, तो पूरा नंबर थ्री से डिविजल हो जाएगा। देखो थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अगेन थ्री से जा रहा, five two seven eight nine, बिल्कुल थ्री जा रहा, थ्री थ्री जा नाइन, भाई इलेवन था, टू यहाँ गया, ट्वेंटी टू हो गए, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, वन यहाँ चला गए, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अगेन थ्री से थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब ये फाइव से जाएगा भाई, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव वन जा फाइव। अब देखो भाई यहाँ से देखते हैं हम, एक ग्रुप हमारा टू का बन रहा है, दूसरा हमारा थ्री का बन रहा और तीसरा हमारा फाइव का बन रहा है। तो इस ग्रुप से टू ले लो, इससे थ्री ले लो, इससे फाइव ले लो। टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फाइव जा thirty, two seven zero zero किसका क्यूब रूट है, इसका क्यूब रूट है थर्टी। ओके, तो ये हमारा आंसर हो गया। ऐसे देखो भाई one seven five six one six, भाई टू से देंगे, टू एट जा सिक्सटीन, वन यहाँ गया फिफ्टीन हो रहा, टू सेवन जा फोर्टीन, वन यहाँ गया एटीन हो रहा, टू एट जा सिक्सटीन और यहाँ जीरो और टू एट जा सिक्सटीन, क्योंकि टू डिजिट एक साथ दे रहे हैं हम इसलिए जीरो लगा। टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, वन यहाँ गया, टू नाइन जा एटीन, ये जीरो, टू फोर जा एट। अगेन टू टू जा फोर, टू वन जा टू, थ्री है, वन यहाँ गया नाइनटीन हो गया, टू नाइन जा एटीन, वन यहाँ, टू फाइव जा टेन और टू। अगेन टू से टू वन जा टू, भाई यहाँ पे जीरो आएगा, टू नाइन जा एटीन, वन यहाँ, टू सेवन जा फोर्टीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अगेन टू से टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, वन यहाँ जा रहा, टू एट जा सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन। भाई टू टू जा फोर, वन यहाँ जा रहा है, टू सेवन जा फोर्टीन, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, वन यहाँ, टू सेवन जा फोर्टीन और ये टू टू जा फोर। अगेन टू से भाई टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन यहाँ जा रहा सेवनटीन, टू एट जा सिक्सटीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, अगेन टू से टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स। ये हमारा सेवन से जाता है। सेवन से देंगे तो फोर्टी नाइन आएगा। आप करके देखना, सेवन से अगर हम देंगे थ्री फोर थ्री को, सेवन फोर जो कितना होता है ट्वेंटी एट होता है। फोर्टीन में एट गया सिक्स, ये थ्री यहाँ। सेवन सेवन नाइन जो कितना होता है सिक्सटी थ्री, और सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और सेवन वन जा सेवन। देखो एक ग्रुप सेवन का बन गया, एक टू का ये बन रहा, एक तीन ग्रुप ये बन रहा, एक ये बन रहा, तो वन टू थ्री, तो two into two into two into seven, भाई थ्री तो टू टू के वन सेवन का है, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट सेवन जा कितना होता है भाई फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स का हो जाएगा हमारा। ओके।